नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 2 April 2020 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी देवगुरु बृहस्पति को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज गुरुवार है, चैत्र मास शुक्ल पक्ष की आज नवमी तिथि है, पुनर्वसु नक्षत्र है जो रात्रि में सात बजकर के उनतीस मिनट तक है और उसके पश्चात पुष्य नक्षत्र है, अतिगंड योग बालव करण है। बात हुई पंचांग की। चंद्रमा आज मिथुन राशि में दोपहर में एक बजकर के तैंतीस मिनट तक रहेंगे और इसके पश्चात कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के सैंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के छब्बीस मिनट तक का होगा। तो वहीं राहु काल दोपहर एक बजकर के तीस मिनट से तीन बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। यह अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज रामनवमी है और आज पूरे दिन सर्वार्थ सिद्धि योग है। तो सीधी सी बात है कि आज के दिन का महत्व बहुत ज्यादा है। मां सिद्धिदात्री की आराधना का दिन है आज। मां को क्या अर्पित किया जाए कि मां सिद्धि प्रदान कर दें। हमें सिद्धि चाहिए हर मामले में। विद्यार्थी को शिक्षा के क्षेत्र में चाहिए तो धनार्थी को धन के क्षेत्र में, तो वहीं जो जप तप कर रहे हैं उन्हें तप के क्षेत्र में सिद्धि चाहिए, तो वहीं मोक्षार्थी को मोक्ष के क्षेत्र में सिद्धि चाहिए। हर क्षेत्र में हमें सिद्धि चाहिए होता है और मां सिद्धिदात्री सिद्धि प्रदान करने वाली हैं। तो मां को क्या अर्पित करें कि मां प्रसन्न हो जाएं और हमें शीघ्र ही सिद्धि प्रदान करें। साथ ही जो ऋणार्थी हैं, ऋण में हैं, उन्हें तो ऋण से मुक्ति रूपी सिद्धि ही चाहिए। मां को एक ऐसी वस्तु अर्पित आप कर सकते हैं, अर्पित करके मां से यह प्रार्थना कर सकते हैं, हे मां मुझे ऋण से मुक्ति दिलाओ। मां ऐसा करेंगी। क्या चढ़ाना है, क्या अर्पित करना है मां को, ये जानेंगे आज आप दिव्य महाप्रयोग में। दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। शुक्र वृषभ राशि में गोचर कर रहे हैं, राहु और चंद्रमा युति बनाकर मिथुन राशि में संचरण कर रहे हैं और चंद्रदेव दोपहर में राशि परिवर्तन करेंगे और राशि परिवर्तन करके कर्क राशि में यानी स्व राशि में प्रवेश कर जाएंगे। केतु का संचरण धनु राशि में जारी है, तो वहीं मंगल, शनि और गुरु ये तीन ग्रह युति बनाकर मकर राशि में गोचर कर रहे हैं, बुध का गोचर कुंभ में और भुवन भास्कर मीन राशि में संचरण कर रहे हैं। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, दैनिक राशिफल तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। मां की आराधना निरंतर जारी है। हम भक्त मां की आराधना करते आ रहे हैं और मां से रोग मुक्ति के लिए भी प्रार्थना करते आ रहे हैं। यानी घर का एक सदस्य रोगान शेषान पहंसि तुष्टा रुष्टा तु कामान सकलान भिष्टान त्वामा श्रुतानाम न विपन्नराणाम त्वामा श्रुताह्या श्रेताम प्रयांतु, इस मंत्र का एक माला नित्य जप कर रहा है और आज आप इस जप को पूर्ण कर लीजिए। इसके किसी दशांश की आवश्यकता नहीं है, बस ये मां से प्रार्थना थी। जिन लोगों ने नवार्ण मंत्र के अठारह हजार का जप किया है और विषा यंत्र को सिद्ध किया है वो अवश्य दशांश हवन कर लें और साथ ही साथ इसके बाद उस यंत्र को धारण कर लें। आप यंत्र को आज ही सायंकाल में या दोपहर में भी सब कुछ अपना पूरा करके दोपहर में जब अभिजित मुहूर्त हो उस समय उस यंत्र को गले में या दाहिनी भुजा पर धारण कर लीजिएगा। आज मां सिद्धिदात्री को नींबू का रस अर्पित करिए। वैसे तो नियम कहता है बिजौरा नींबू का रस मां को अर्पित करना होगा। बिजौरा नींबू अपने आप में कई सारे औषधीय गुणों को लिए हुए होता है। मां को यह अर्पित करके तमाम तरह की विघ्न बाधा परेशानियां, परेशानियों रूपी परेशानी रूपी जो काई जमी हुई है उस पर दो बूंद नींबू का डाल दीजिए, सब साफ हो जाएगा। बस मां को बिजौरा नींबू का रस अर्पित किया जाता है और मां से यह प्रार्थना करनी होती है कि जो भी हमारी परेशानी है, समस्या है, विघ्न बाधा है, हे मां उससे मुक्ति दिलाओ। अब अगर बिजौरा नींबू आज के इस परिवेश में न मिले तो क्या कीजिएगा? घबराइए मत, साधारण नींबू तो मिल ही जाएगा आपको। जिनको बिजौरा नींबू मिलता है वो ले आए, जिनको नहीं मिलता वो साधारण नींबू ले आए और उसी का रस मां को अर्पित करें। और वो लोग सिद्धिदात्री मां से ऋण से अगर मुक्ति की जो लोग चाहते हैं कि मुक्ति मिल जाए, प्रार्थना करना चाहते हैं, वो थोड़ा सा अनार, बस थोड़ा सा उसका रस निकाल लें और यही मां को अर्पित करें। और मां को अर्पित करके मां से प्रार्थना करें कि हे मां, मुझे इस ऋण से मुक्ति दिलाओ, ऋण रूपी राक्षस से। वैसे मैंने सदैव कहा कि परिस्थिति बस बहुत कुछ बदला है। एक समय में ऋण लेना बहुत बुरा माना जाता था। ऐसा कई जगह पर लिखा मिलता है कि ऋण रूपी राक्षस ने आपको छू लिया तो आपका पनपना बंद हो जाता है। लेकिन आज के इस परिवेश में लोग ऋण से ही बहुत बड़ी मात्रा में सफलता हासिल कर रहे हैं। तो कईयों के लिए ऋण बहुत अच्छा है, लेकिन वो लोग जो ऋण रूपी राक्षस से ग्रसित हो गए हैं और उनके पास अब कोई विकल्प ही नहीं है, तो मां राक्षसों का बद्ध करने ही तो आती है। तो ऋण रूपी राक्षस से अगर मुक्ति चाहते हैं तो मां को अनार का रस अर्पित करिए। गर्ज गर्ज छड़म मूढ़ मधु यावत पिबाम्यहम मया त्वयि हतेत्रैव गर्जिष्यन्त्याशु देवता। छ ठहरो, जो तुम गर्जना कर रहे हो ठहरो, बस जब तक मैं मधु का पान कर रही हूं। आप शहद भी अर्पित कर सकते हैं, आप अनार का रस अर्पित करिए। मया त्वयि हतेत्रैव, मेरे द्वारा जैसे ही तुम्हारा बद्ध होगा, गर्जिष्यन्त्याशु देवता, गर्जना करेंगे देवता। यानी अगर आप परेशान हैं तो इस परेशानी से मुक्त हो जाएंगे। चलते हैं राशिफल की ओर, बात करेंगे राशियों के क्रम में। पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा का संचरण आपकी राशि से पराक्रम भाव में जारी है और अब ये चंद्रमा दोपहर के बाद आपकी राशि से चतुर्थस्थ हो जाएंगे। याद रखिएगा, राशि से शनि चंद्रमा जैसे ही चतुर्थस्थ होंगे, गुरु से दृष्ट तो होंगे लेकिन शनि से भी दृष्ट होंगे, मानसिक परेशानियां बढ़ने वाली हैं। हालांकि देखा जाए तो आप दिन अगर घर पर रह करके काम कर रहे हैं तो भी आप काम में कोई जी नहीं चुरा रहे हैं, लगातार मेहनत कर रहे हैं, पराक्रम भरा दिन है, पूरे दिन काम करेंगे। और वहीं अगर आप कार्यस्थल पर हैं तो वहां भी आप दिन भर आज मेहनत करेंगे, दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है। तो वहीं अगर परिवार में कोई गलतफहमी है या किसी भी प्रकार का मतभेद है तो उसे आप अपने परिवार की मदद से या परिवार में जो बड़े लोग हैं उनकी मदद से इसे दूर कर सकते हैं। आज आपके अंदर आत्मविश्वास भी जबरदस्त है, या यूं कहें कि आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होने वाली है। किसी के मौके की अगर आपको मदद करने का अगर आपको मौका मिल जाता है तो यह मौका आप कतई न चूकिए। यह मौका है और इस मौके को चूके मत, मदद कीजिए अपनों का, अपने आसपास रहने वालों का। दिन ठीक ठाक बीतने वाला है, इस दिन का आनंद लीजिए। तो वहीं व्यापारियों के लिए देखा जाए तो दिन सामान्य है, चिंता बढ़ती जा रही है, परंतु घबराइए मत। आप कुछ ऐसा फैसला जल्द ही लेंगे जो आपको सभी मुश्किलों से पार कर देगा। बस धैर्य बनाए रखना है। जीवन साथी से अनबन होने की संभावना है, जरा सावधान रहिए। प्रेम संबंध में भी आज थोड़ा उतार चढ़ाव है, हालांकि प्रेम संबंध के लिए दिन बाद में सामान्य हो जाएगा। और विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो मन पढ़ाई में कम लगने वाला है। आपको चाहिए कि जो भी आपका सब्जेक्ट है उसमें बिल्कुल हेरफेर ना करिए, केवल अपने मुख्य विषय पर ही आज ध्यान केंद्रित करिए। छोटे भाई बहनों की सेहत में खराबी आ सकती है, सो जरा सावधान रहिए। और मां को आज नींबू का रस, बिजौरा नींबू मिल जाए तो उसका रस अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए आठ, लकी कलर आपके लिए आज बैंगनी है। वृषभ की बात कर लेते हैं। वृषभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है।
धनागमन की स्थिति बन रही है। धन के दृष्टिकोण से देखें तो दिन ठीक ठाक है। कहीं फंसा हुआ पैसा हो सकता है आपने मांग कर रखी हो, वो मिलने वाला है या उसे पा लेंगे, ऐसी सफलता आपको मिलेगी। बस आपको अपने लक्ष्य पर ध्यान देना है। जो भी कार्य आप कर रहे हैं बस करते जाइए, सफलता मिलेगी। सफलता के दृष्टिकोण से देखें तो दिन ठीक ठाक है। आज अपने तर्क से, अपने ज्ञान से कार्यस्थल पर सबको आप प्रभावित कर लेंगे। अगर घर पर रह करके काम कर रहे हैं तो बॉस को आपकी कोई बात इतनी पसंद आएगी कि इससे वो प्रसन्न हो जाए। अचानक कहीं से धनागमन की भी सूचना मिल सकती है। नौकरी और व्यापार दोनों ही क्षेत्र में देखा जाए तो मिला जुला करके दिन ठीक है, उन्नति के योग बन रहे हैं। तो वहीं व्यापारी हैं तो सामान्य है दिन, व्यापार में वृद्धि तो जरूर है लेकिन बहुत स्लो गति से, बहुत धीमा धीमा, रफ्तार बहुत धीमी है। शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो सावधान होकर के करिएगा, बहुत अच्छा नहीं है दिन। और दाम्पत्य जीवन में खुशियां आने वाली है। विद्यार्थी हैं तो ऑनलाइन किसी प्रतियोगी परीक्षा में आप भाग लेंगे जिसमें आपको सफलता मिलेगी। इससे आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होने वाली है। बस एक काम करिएगा, जो भी संभावित प्रश्न हैं उनका सटीक और संक्षिप्त उत्तर तैयार करिए, फायदा होगा। मानसिक तनाव थोड़ा रह सकता है, नेत्रजन्य रोग या गले में दर्द की शिकायत हो सकती है। हालांकि ये कोई बहुत बड़े रोग की सूचना नहीं है, सो बस सावधान रहिए। और मां को आज बिजौरा नींबू का रस अर्पित करिए। आज का दिव्य महाप्रयोग करिए। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। मिथुन की बात कर ले तो दिन बिल्कुल आपके पक्ष में जा रहा है, पक्ष में है। गोचर कुंडली में चंद्रमा अभी दोपहर तक आपकी राशि में है। जितने भी सोचे हुए काम है उनको करिए। घर में रहते हुए जितने काम आप कर सकते हैं करिए, चाहे वो अपने ऑफिस से संबंधित काम हो, घर से संबंधित काम हो। पैसों की कमी से अगर परेशान हैं तो घबराइए मत, जल्द ही मुक्ति मिलेगी। धन कमाने के नए अवसर आपको मिलेंगे, धन लाभ होगा, बस ये वक्त कट जाएगा। जो लोग नौकरी पेशा हैं उनके लिए दिन सामान्य रहने वाला है। कार्यस्थल पर कुछ बहुत बड़ा और अलग नहीं होने वाला, जैसा चल रहा है सामान्य दिन वैसे ही चलेगा। और व्यापारियों के लिए दिन ठीक है, अपनी चतुराई से आप फायदा पाएंगे। और जो भी पुराना मसला मामला चल रहा है या घर में अगर किसी की सेहत खराब है, ऐसे मसले को लेकर के आप चिंतित और परेशान हैं तो चिंतित मत होइए, इस परेशानी से भी आपको मुक्ति मिल जाएगी। वहीं जो लोग घर पर रह करके काम कर रहे हैं उन्हें एक बात जरूर बताना चाहता हूं कि बॉस से तालमेल बिठा करके चलिए और जैसा चल रहा है वैसा चलने दीजिए। प्रेम संबंध में अनबन की संभावना, जीवन साथी की भावनाओं को समझने की अगर आपने कोशिश नहीं करी तो दाम्पत्य जीवन भी खराब होगा। और विद्यार्थियों के लिए दिन खैर ठीक है, बहुत बढ़िया, पढ़ाई में मेहनत करिए, सफलता मिलेगी। सेहत में वैसे आज आपकी कोई बहुत बड़ी परेशानी नहीं, घर में किसी की सेहत न खराब हो या घर में किसी की सेहत खराब होने से आप चिंतित हो सकते हैं। आज का दिव्य महाप्रयोग करिए, मां को बिजौरा नींबू का रस अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। कर्क की बात कर लें तो पूर्व में किए गए प्रयासों का आपको परिणाम मिलने वाला है। दिन बहुत बढ़िया है, बदलाव का समय भी है। दोपहर के बाद स्थितियों में बहुत सारा बदलाव होगा। आमदनी बढ़ने के रास्ते आप ढूंढेंगे या आप ऐसा कुछ करेंगे जिससे आमदनी के कुछ नए रास्ते बने। जब इंसान परेशान होता है तभी वो खोज करता है, तभी वो समस्याओं का समाधान खोजने के लिए आगे निकलता है। और जब जाहिर सी बात है जब निकल ही जाएगा तो सफलता तो मिलेगी ही।
हालांकि एक बात आपको बता दूं कि किसी बात का आज आपको अफसोस अवश्य होने वाला है। मन में किसी बात को लेकर के आप चिंतित और दुखी जरूर होंगे। करियर में के दृष्टिकोण से देखें तो कार्यक्षेत्र में सकारात्मक रहने वाला है दिन, बहुत बढ़िया है। कोई ऐसा ऑफर मिलेगा जो आपको स्वीकार होगा। व्यापारी हैं तो धन लाभ की स्थिति बन रही है। हालांकि एक बात बता दूं कि किसी प्रकार के चतुराई के चक्कर में मत पड़िएगा, नहीं मुश्किल में पड़ जाएंगे। और शेयर मार्केट वगैरह में कहीं आप पैसा लगाते हैं, कहीं भी पैसा निवेश करने वाले हैं तो मत करिए। आज किसी को उधार भी मत दीजिएगा और अपने खर्च पर आपको नियंत्रण रखना होगा। प्रेम संबंध की बात कर ली जाए तो अगर आप किसी को प्रपोज करने की सोच रहे हैं तो आज आप कर सकते हैं। प्रेमी की तरफ से आपको कोई उपहार मिलने वाला है और दाम्पत्य जीवन सुखद। सामान्य विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत अच्छा है। परीक्षा में अगर आपने कोई ऑनलाइन परीक्षा दे रखी है या कोई भी परीक्षा आपने दे रखी है उसमें सफलता मिलने वाली है। स्वास्थ्य बिल्कुल सामान्य रहेगा और घर में ही रह करके सावधानी के साथ रहिए, सेहत का विशेष ख्याल रखिए। वैसे सेहत में कोई बड़ी परेशानी तो नहीं है, परंतु फिर भी मानसिक अशांति जरूर रहेगी। आज का दिव्य महाप्रयोग करिएगा, मां को बिजौरा नींबू का रस अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए सात और लकी कलर आपके लिए आज ग्रे है। सिंह की बात कर लें तो दिन बहुत अच्छा है आपके लिए, लेकिन दोपहर तक ही। दोपहर के बाद परिस्थितियों में बदलाव आएगा, लेकिन फिर भी जब तक का समय है खुशियों भरा दिन है। धन के दृष्टिकोण से भी देखें तो स्थिति काफी अच्छी रहने वाली है। भाग्य का भी साथ आपको मिल रहा है। आज दिन भर जो योजनाबद्ध ढंग से आप काम करेंगे तो आपके सारे काम बन जाएंगे। दिमाग भी आपका जबरदस्त रूप से आज सक्रिय रहेगा। कोई ना कोई बड़ी योजना आज आपके मन में पूरे दिन बनती रहेगी, या यूं कहें कि योजनाओं पर पूरे दिन आप काम करते रहेंगे। अगर आप कार्यस्थल पर हैं, छुट्टी नहीं है, तो जो भी आपके अधीनस्थ लोग हैं वो आपके कार्यों से पूरी तरह से संतुष्ट होंगे, तो अधिकारी भी आपसे संतुष्ट रहने वाले हैं। और यूं समझ लीजिए कि अधिकारियों का वरदहस्त आपको प्राप्त होगा। सभी का सहयोग आज आपको मिलने वाला है। व्यापारियों के लिए दिन अच्छा है, फायदा होगा। मेहनत थोड़ी ज्यादा करनी पड़ेगी, लेकिन कोई बात नहीं, जब फायदा हो तो मेहनत थोड़ी ज्यादा करने में कौन चूकता है। लेन देन के दृष्टिकोण से देखें तो आज किसी पुराने लेन देन के कारण तनाव और विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। ऐसा होगा फोन पर, लेकिन फिर भी आपको सावधान रहना होगा। प्रेम संबंध के लिए दिन अच्छा। जीवन साथी के साथ संबंध बहुत मधुर और बढ़िया चल रहा है। दाम्पत्य जीवन ठीक होने के कारण ही घर में आपका बढ़िया दिन कट रहा है। और देखा जाए तो विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। सेहत में वैसे कोई बहुत बड़ी परेशानी नहीं है, खान पान का ध्यान रखिएगा। और आज मां सिद्धिदात्री को बिजौरा नींबू का रस अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। बात कर लेते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। जो भी पुरानी समस्या थी बस खत्म होने वाली है। पैसे को लेकर के चिंतित थे, समझ लीजिए कि जल्दी ही कोई ऐसा ऑफर, कोई ऐसा मौका आपको मिलेगा जिससे धनागमन हो। कार्यक्षेत्र से भी कोई अच्छी खबर मिलेगी। तो वहीं अगर आप घर में रह करके काम कर रहे हैं तो ऑफिस से कोई ऐसी खबर आपको मिलने वाली है जो आपको खुशी देगी, आपकी खुशी दोगुनी होने वाली है। तो देखा जाए तो पैसों के साथ साथ ज्यादातर मामले में आपको सफलता मिलने वाला है, या ज्यादातर मामले में मानसिक शांति मिलने वाली है, यानी अशांति से मुक्ति। नौकरी के लिए प्रयासरत हैं तो दिन सामान्य कटने वाला है। घर पर ही रह करके कुछ ट्राई करिए, कुछ प्रयास करिए। आजकल ऑनलाइन बहुत सारे काम हो रहे हैं, इसमें प्रयास क्यों नहीं कर लेते। व्यापारियों के लिए दिन ठीक ठाक, कोई भी जोखिम भरा निवेश मत करिएगा, बाद में मुश्किल हो जाएगी।
और आज विशेष आपका खर्च बढ़ सकता है, सो जरा अपने पैसे को लेकर के सावधान रहिए। अब ये खर्च हो सकता है किसी सदस्य के घर में किसी सदस्य की बीमारी के कारण भी हो। प्रेम संबंध में भी आज दिन ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है, हालांकि आपके, आपकी कोई बात प्रेमी को बुरी लग सकती है, लेकिन बाद में सब कुछ संभल जाएगा, आपके ही चलते संभलेगा लेकिन संभल जाएगा। जीवन साथी की बात को मानिए, जीवन साथी की बात को मानेंगे तो घर का माहौल बढ़िया बना रहेगा। और विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है, लाभदायक है। मेहनत करेंगे, मन पढ़ाई में लगने वाला है। और साम-, सामान्यतः देखा जाए तो सेहत के दृष्टिकोण से आपकी सेहत ठीक है। बड़े बुजुर्ग घर में हैं, विशेषकर माता पिता, दादा इत्यादि, उनकी सेहत का ख्याल रखिए। मां सिद्धिदात्री को बिजौरा नींबू का रस अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए नौ, लकी कलर आपके लिए हरा है। तुला की बात कर लेते हैं। दिन बड़ा ही सर्वश्रेष्ठ है। कार्यक्षेत्र से जुड़ा कोई ऐसा मौका आपको मिलने वाला है जो आपको और ज्यादा ऊंचाई प्रदान करेगा। अगर घर में रह करके काम कर रहे हैं तब भी आपको फायदा मिलने वाला है, और अगर आप कार्यक्षेत्र में हैं तब भी आपको फायदा मिलने वाला है। व्यापारी हैं तो रुतबा आपका समाज में बढ़ेगा, और मुझे लगता है ये रुतबा आपके अच्छे कार्यों के कारण, लोगों की मदद के कारण या दान के कारण होने वाला है। रुके हुए काम आपके जल्द ही पूरे होने वाले हैं और जरूरत पड़ने पर आपको मदद भी सबको मिल, सबकी मिलती चली जाएगी। तो वहीं व्यापारियों के लिए देखा जाए तो दिन फायदा कराने वाला है। बस किसी भी प्रकार के लेन देन के मामले में आपसे लापरवाही नहीं होनी चाहिए। आज आपको अपनी वाणी पर संयम रखना होगा। किसी और के मतभेद में और के झगड़े में आपको बिल्कुल नहीं पड़ना है। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है। जीवन साथी के साथ समय बढ़िया बीतने वाला है, तो वहीं घर का माहौल भी बड़ा खुशनुमा होगा। और विद्यार्थियों के लिए दिन अच्छा है, मन पढ़ाई में लगेगा। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो सेहत आज आपकी बहुत अच्छी रहने वाली है। बस सामान्य आलस्य और थकान हो जाए, लेकिन कोई वैसे बहुत बड़ी परेशानी नहीं है। मां जगदम्बा सिद्धिदात्री को बिजौरा नींबू का रस अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए पांच और लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। वृश्चिक की बात कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? दिन बड़े कमाल का है। कमाल का इसलिए क्योंकि आपकी गलतियों को, आपकी खामियों को दुरुस्त करने वाला कोई और नहीं, आप खुद होंगे। अपनी प्रेरणा का स्रोत आप खुद ही बनने वाले हैं। तो वहीं कार्यस्थल पर भी देखा जाए तो दिन बहुत अच्छा तो नहीं कह सकते, सामान्य, हालांकि आप पूरे दिन प्रसन्न रहेंगे। कोई अच्छी खबर आपको मिल जाएगी, हो सकता है छुट्टी मिल जाए या राहत मिले आपको। वहीं अगर आप कहीं निवेश इत्यादि करने वाले हैं पैसे का तो अभी मत करिए। घर पे रह करके काम कर रहे हैं तो बहुत बढ़िया दिन बीतने वाला है, काम आपका बढ़िया होगा। व्यापारी है तो व्यापार को बेहतर बनाने के बारे में आपको विचार विमर्श करना चाहिए, इस पर सलाह लेनी चाहिए, इसको लेकर के कुछ सीखना चाहिए। दिन अच्छा जा रहा है, भविष्य को लेकर के योजना बनाइए। यानी व्यापारियों के लिए भी दिन ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है। आज बस एक चीज का ख्याल रखिए, अपने गुस्से पर आपको कंट्रोल रखना है, लापरवाही से बचना है, नहीं बड़े नुकसान के लिए तैयार रहना है। और कोई भी काम आप करिए बहुत सावधानी के साथ करिए। आत्मविश्वास बार बार कमजोर पड़ेगा, आपको अपना आत्मविश्वास बनाए रखना है। परेशानियां आएंगी, मानसिक तौर पर आपको परेशान भी करेंगी, सब सामान्य करके रखना है अपने आत्मविश्वास के दम पर। प्रेम संबंध में सुधार आएगा, अगर कोई मतभेद है तो दूर होने वाला है। जीवन साथी की भावनाओं को आप समझेंगे, दाम्पत्य जीवन सुखद और मजबूत सुदृढ़। विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत अच्छा, और घर में छोटे बच्चे हैं तो उनकी सेहत को लेकर के आप चिंतित होइएगा, तो जरा छोटे बच्चों की सेहत का ख्याल रखिए।
मां जगदम्बा सिद्धिदात्री को बिजौरा नींबू का रस अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए आठ और लकी कलर आपके लिए हल्का पीला है। धनुराशि, धनुराशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आपके लिए दिन तो खैर ठीक ही है, खुशखबरी कोई है आपके लिए, उत्साह पूरे दिन बना रहेगा, कोई ना कोई काम करते रहेंगे, शांति से नहीं बैठने वाले हैं और कोई जुगाड़ भी आप लगाते रहेंगे। और देखिए इसी के कारण धन लाभ भी होने वाला है। जितने भी आपके दिन भर के काम हैं सब आसानी से पूरे हो जाएंगे। अगर घर पर रहकर के ही काम कर रहे हैं तो आपके सारे काम पूरे होंगे, अधिकारी भी आपसे खुश रहेंगे। मन ही मन कोई आज ऐसी योजना आप बनाएंगे जो बड़ी जबरदस्त होने वाली है, पर इसका किसी से जिक्र मत करिएगा। और एक बात और, घर में है तो आज सबसे जरा प्रेम से मिलिए, प्रेम से बातचीत करिए, घर का माहौल बहुत बढ़िया रहने वाला है। वहीं अगर आप कार्यक्षेत्र में हैं, आपकी छुट्टी नहीं है, तो आपकी कोई पेशकश अधिकारियों द्वारा हाथों हाथ स्वीकार कर ली जाएंगी। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है और व्यापारियों के लिए देखा जाए तो दिन ठीक ठाक, बस किसी भी मामले में आपको जोखिम नहीं लेना है। दाम्पत्य जीवन पूरी तरह से सुखद, घर का माहौल बहुत बढ़िया और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो जीवन साथी की सेहत का ख्याल रखिएगा। अगर विद्यार्थी हैं तो मन पढ़ाई में नहीं लगेगा। आज हो सके तो किसी गरीब की मदद करिए, उसे भोजन दीजिए और मां जगत जननी जगदम्बा सिद्धिदात्री को बिजौरा नींबू का रस अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर आपके लिए आज ब्लू है। मकर की बात कर लें, दिन सामान्य रहने वाला है या यूं कहें कि दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। आज आपको पुराना कोई संगीत सुनना चाहिए, इससे मन को सुकून मिलेगा। या कोई पुरानी चीजें, अपने पुराने घर की जो भी चीजें, आपकी पढ़ाई की चीजें या कुछ भी पुरानी चीजें, उसको देखिए, आपको बहुत राहत मिलने वाला है। अगर आप कार्यस्थल पर हैं, छुट्टी आपकी नहीं है, तो अपने काम को लेकर के पूरी तरह से पारदर्शिता और ईमानदारी रखिए। आज आपके काम पर उंगली उठने वाली है, आप पर उंगली उठेगी, आपको सावधान रहना होगा। कार्यस्थल पर कोई ऐसा काम आपके द्वारा हो सकता है, आपके नीचे के लोगों के द्वारा हो सकता है, जिसके चलते आपकी फजीहत हो, आपकी मुश्किलें बढ़ेंगी। तो वहीं आपके साथ कंपटीशन रखने वाले भी आपको मौका आने पर परेशान करने का काम करेंगे। आपको बहुत सावधान रहना होगा। आप, आपकी आलोचना होगी, आपके खिलाफ षड्यंत्र भी रचा जा सकता है, लेकिन आप निश्चिंत रहिए, होगा कुछ नहीं, पर परेशान तो आप होंगे। व्यापारियों के लिए दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है, लेकिन अगर आपने कोई लापरवाही करी तो बड़ा धन धन नुकसान हो जाएगा। धन नुकसान के साथ साथ आपको ऋण लेने की नौबत तक आ सकती है, तो जरा सावधान रहिए और किसी तरह के बड़े फैसले से बचिए। जीवन साथी की आज तारीफ करिए, जीवन साथी से आज मधुरता से बात करिए तो दाम्पत्य जीवन में थोड़ी बहुत जो विवाद हो वो दूर हो जाएगा। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य और लॉ फील्ड के विद्यार्थियों को जबरदस्त सफलता, यानी दिन बहुत अच्छा है। सामान्य सिरदर्द और पेट से संबंधित परेशानी हो सकती है, कोई बड़ा रोग नहीं है। मां जगदम, जगदम्बा जगत जननी सिद्धिदात्री को बिजौरा नींबू का रस अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए छह, लकी कलर आपके लिए आज कत्थई है। कुंभ राशि की बात कर लेते हैं। कुंभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन सफलतादायी है। ऊर्जा का स्तर भी जबरदस्त रहने वाला है। मानसिक तौर पर आज आप बहुत सक्रिय रहेंगे। इस ऊर्जा का आपको लाभ लेना चाहिए, इस ऊर्जा का प्रयोग करिए। घर पे अगर हैं तो शांति से मत बैठिए, समय ऐसे ही कट जाए ऐसा मत करिए। आपके पराक्रम में भी वृद्धि होगी। पूर्व में किए गए प्रयासों से लाभ मिलेगा तो और आत्मविश्वास बढ़ने वाला है। जरूरत पड़ने पर आपके दोस्त आपके लिए आज मददगार होंगे, तो कोई जरूरत है तो उनसे बातचीत कर लीजिए, पूछ लीजिए। बस एक बात का ख्याल रखिएगा, जब ऊर्जा बहुत ऊंचे लेवल पर होती है तो छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है, इस पर कंट्रोल रखना है। व्यापारियों के लिए दिन सामान्य है। व्यापार विस्तार के लिए आपको विचार करना चाहिए, रोडमैप तैयार करना चाहिए, क्योंकि जैसे ही परिस्थिति बदलेगी तो आर्थिक स्थिति भी, संकट भी गहराने वाला है, तो उसकी तैयारी आज ही आपको करनी चाहिए, सीखना चाहिए, समझना चाहिए। प्रयास करिएगा, सफलता मिलेगी। प्रेम संबंध के लिए दिन अच्छा, प्रेमी के साथ भविष्य को लेकर के कोई बातचीत बनेगी, कोई योजना बनेगी, दाम्पत्य जीवन में मधुरता आने वाली है और विद्यार्थियों के लिए दिन बिल्कुल शुभ रहने वाला है। विशेषकर आईटी फील्ड के विद्यार्थी हैं, जबरदस्त है दिन। खान पान का ख्याल रखिएगा, हो सके तो आज दोपहर तक बिल्कुल उपवास रखिएगा, कुछ भी ना खाइएगा। आज रामनवमी भी है। मां जगदम्बा जगतजननी सिद्धिदात्री को बिजौरा नींबू का रस अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। मीन की बात कर लेते हैं। आज कुछ ऐसे बड़े अवसर आपको प्राप्त होने वाले हैं जिनका लाभ अगर आप नहीं उठा सके तो बाद में केवल पछताएंगे। कार्यस्थल पर हैं तो यूं समझ लीजिए कि कोई बड़ा मौका आपको मिलने वाला है। बस धैर्यपूर्वक आपको काम करना है, मेहनत ज्यादा होगी, इससे भागिएगा मत। कहीं निवेश करने की सोच रहे हैं तो आपको अभी ऐसा नहीं करना चाहिए। आज आप संवेदनशील भी जबरदस्त होंगे, औरों की भावनाओं को समझेंगे और इसी के चलते आपको सम्मान भी मिलने वाला है। दूसरों की समस्याओं को आप आज गंभीरता से सुनने वाले हैं। बस इतना ध्यान रखिएगा कि दूसरों की समस्याओं को सुनते सुनते खुद को समस्या में मत डाल लीजिएगा अथवा दूसरों की समस्या में खुद को मत डाल लीजिएगा। व्यापारी वर्ग के लिए दिन ठीक है, आज आप उत्साहित रहेंगे और जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव मिलने वाला है। जीवन साथी का सहयोग, प्रेम के क्षेत्र में सफलता, हर प्रकार से दिन बहुत बढ़िया है। तो वहीं विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो बस सावधान रहने की आवश्यकता है। अति आत्मविश्वास में कोई बड़ा कदम न उठाइए। घर पे रह करके जितना प्रयास कर सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं, करिए। हालांकि मन भटकता रहेगा। मौसमी बीमारियों की संभावना है, कफजन्य रोगों की शिकायत हो सकती है। बच्चों की सेहत का जरा ख्याल रखिएगा, बहुत जरूरी है। मां जगदम्बा सिद्धिदात्री को बिजौरा नींबू का रस अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर आपके लिए हल्का हरा। और एक बात राशिफल के अंत में सबके लिए कहना चाहूंगा, अपना ख्याल रखिए, सावधान रहिए। अभी दोपहर के बाद शनि और चंद्रमा के आमने सामने होने के कारण परिस्थितियों में बदलाव आएगा, सेहत पर बुरा असर पड़ सकता है, सो सावधानी नहीं हटनी चाहिए। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।